नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है आपके लिए। अगर आप अपने बच्चे के लिए अपने दूध का प्रोडक्शन जो है बढ़ाना चाहती हैं, अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि आपके दूध का सप्लाई इतना अच्छा नहीं है जितना होना चाहिए, बच्चे का पेट अच्छे से नहीं भर पा रही हैं, या फिर बेबी जो है आपको इतने हेल्दी नहीं लग रहे हैं, जिस हिसाब से वो दूध पी रहे हैं ना उतना हेल्दी आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं। अगर आप चाहती हैं कि आपका दूध का प्रोडक्शन जो है बहुत बहुत अच्छा हो जाए और साथ ही साथ दूध की क्वालिटी जो है ना वो भी बहुत अच्छी हो जाए, तो आपको इस वीडियो में जो मैं टिप बताने वाली हूँ ना, आप उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, इससे आपको पक्का बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए अब हम उपाय की बात करते हैं। टिप नंबर वन है कि आपको आपके बॉडी को ना हाइड्रेट रखने की ज़रूरत होती है, हेल्दी रखने की ज़रूरत होती है। देखिए, जब आप प्रेग्नेंट थी ना तो आपको उस टाइम पर डॉक्टर ने पक्का सजेस्ट किया होगा कि आप जो है बहुत सारा पानी पीजिए, बहुत सारा दूध पियो, मतलब एटलीस्ट दिन भर में दो ग्लास तो दूध आप ज़रूर पियो। और जूस, जो फ्रूट के फ्रेश जूसेस होते हैं जो हम घर पे बनाते हैं, जो प्रिजर्व किया हुआ जूस होता है वो नहीं, जो फ्रेश जूस बनाते हैं ना वो जूस पियो, नारियल पानी पियो। तो इससे जो है ना आप बहुत हेल्दी रहोगे। बेबी आप जब डिलीवर करोगे तो बेबी काफ़ी हेल्दी रहेंगे, बच्चे की स्किन की क्वालिटी अच्छी रहेगी, बच्चा काफ़ी चब भी रहेगा, नॉर्मल डिलीवरी होगी। ऐसी सब चीज़ें जो है डॉक्टर आपको सजेस्ट किए रहेंगे। अभी भी ये सारी चीज़ें उतनी ही इंपॉर्टेंट है जब आप अपने बच्चे को अपना फीड करवा रही हैं, अपना दूध पिला रही हैं। तो तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी, इनफैक्ट डॉक्टर्स भी सजेस्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए प्लीज़ फॉलो कीजिएगा कि आप अपने बॉडी में नमी मेंटेन कीजिए। वो किस तरह से मेंटेन करेंगी आप? आप जो है बहुत सारा पानी पीजिए, मतलब आप जितना पानी पी रही हैं ना उसकी थोड़ी सी जो लिमिट है ना वो बढ़ाइए, क्योंकि दूध सप्लाई आप प्रॉपर नहीं कर पा रही हैं। इसका मतलब कि पानी जो है आपके बॉडी में प्रॉपर नहीं है, नमी प्रॉपर नहीं है, बॉडी जो है डिहाइड्रेट हो गया है। आप देखोगे कि आपकी भी स्किन जो है ना रूखी हो गई है, आपकी एनिया जो है वो फट गई है, लिप्स जो है सूखे सूखे दिखेंगे आपको। ये सारी निशानियाँ होती है कि आपकी बॉडी बॉडी जो है ना वो डिहाइड्रेट हो रही है। तो अच्छा दूध कहाँ से प्रोड्यूस करेंगी आप, बच्चा कैसे हेल्दी रहेगा? तो इसके लिए बॉडी में नमी मेंटेन हो, इसलिए बहुत सारा पानी पियो आप। अगर पानी पी पी करके आप उब गई हैं ना तो आप फ्रेश जूस घर में बना करके पीजिए। जो प्रिजर्व किया हुआ है वो जूस मत पीजिएगा, जो फ्रेश, जो अपने आंखों से आप देख रहे हो ना फ्रेश बन गए हैं वो वाला जूस पियो, आप घर पे बना करके पियो। आप जो है दूध पियो, एटलीस्ट दिन में दो ग्लास दूध तो कंपलसरी है, आप पियो ही। और नारियल पानी जो है ना वो आपको बहुत हेल्प करने वाला है इस टाइम पर आपके दूध का प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, तो आप नारियल का पानी भी पीजिए, तो इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। सेकेंड टिप जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और अक्सर हम माएँ जो हैं ये भूल जाती हैं, ध्यान नहीं देती हैं इस पर, वो क्या है? देखिए, जैसे डॉक्टर आपको बोलते हैं ना न्यू बॉर्न बेबी है आपके पास, या अभी आपका बच्चा छः सात महीने के हो गए हैं और अभी भी आपको डॉक्टर ने बोला रहेगा कि हर दो घंटे पर या तीन घंटे पर अपने बच्चे को अपना फीड कराओ, मतलब दूध पिलाओ।
तो उसी तरह से इंपॉर्टेंट ये होता है ना, क्योंकि आप दूध प्रोडक्शन करने वाले, दूध प्रोड्यूस करने वाले, तो आपके बॉडी को भी थोड़ा थोड़ा खाना जाना चाहिए। तो इसके लिए ना आप पूरे दिन में जो है, एक तो आप एक अपना डाइट चार्ट बना लो कि मुझे जो है ना ये सारी चीज़ें इस दिन में खाना है, हेल्दी वाली चीज़ें खाना है, फास्ट फूड जंक फूड वगैरह नहीं, जो घर का बना हुआ खाना होता है ना, रोटी दाल हरी सब्जियाँ, जो सैलेड्स होते हैं, जो फ्रूट वगैरह होता है, जो फ्रेश खाना होता है, इस तरह की चीज़ें खाइए आप। और बना लीजिए, एक अपना टाइम टेबल प्रिपेयर कर लीजिए कि हाँ मुझे मॉर्निंग में ये ब्रेकफास्ट लेना है, जूस लेना है, इस तरह से अपना बना लीजिए। और एटलीस्ट ट्राई कीजिए कि ना सॉलिड जो है ना आप पूरे दिन में पाँच बार खाइए, क्योंकि अगर आप हेल्दी खाओगे ना, फ्रेश खाओगे ना, प्रॉपर डाइट लोगे ना, तभी आप अपने बच्चे के लिए अच्छा दूध प्रोड्यूस कर पाओगे। तो इसलिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने खाने पीने का खास ख्याल रखिए, हेल्दी खाना खाइए, घर का खाना खाइए, फ्रेश खाना खाइए, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो इसे भी आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। थर्ड पॉइंट जो कि आपको बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होती है जबकि आपके घर में बच्चे होते हैं, तो स्पेशली अगर आप एक माँ हैं ना, तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए कि आजकल की लाइफस्टाइल जो है बहुत तेज़ी से चेंज हो रही है। शराब पीना, सिगरेट या तंबाकू जैसे चीज़ें जो है यूज़ करना बहुत ही नॉर्मल हो गया है, मतलब इतना कुछ नहीं लगता, या नॉर्मल सा लगता है। बट नहीं, अगर आपके पास एक बेबी है ना तो आपकी बॉडी पर ये काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है और आपके बच्चे पर भी काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। तो अगर आप इस टाइम पर इनमें से कोई भी चीज़ों का यूज़ कर रहे हो ना, जैसे सिगरेट हो गया, शराब, तंबाकू, ऐसी कोई भी चीज़ जिसमें निकोटीन की मात्रा होती है, अगर ऐसी कुछ भी यूज़ कर रहे हो ना तो अभी के अभी उसको बंद कर दीजिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगी ना तो आपका दूध का सप्लाई जो है एकदम से धीरे धीरे होकर के पूरा ख़त्म ही हो जाएगा। मतलब आप अपने बच्चे के लिए दूध ही नहीं प्रोड्यूस कर पाओगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि इस टाइम पर आप पूरे दिन भर में एक हज़ार आठ सौ जो कैलोरी होता है ना उतना ही ले, उससे ज़्यादा ना ले। तो इसलिए इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखिएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को उन सभी नए पेरेंट्स के साथ, स्पेशली उन सभी नई माओ के साथ शेयर कीजिएगा जिनके घर पे कि न्यूबॉर्न बेबी हैं या आने वाले हैं। और इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए, being mummy फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बेल आइकॉन है ना उसे भी ऑन कर दीजिएगा।